राम राम भाईयों, मैं नराइन बदाला, नसा छोड़े, स्वच्त रहे, मिर्त्यू बोज़ पर एक नहीं रचना लेकर आया हूँ, आसा है, आपको पसंद आएगी, आद भी बिमार होता है, बिमार होने से उसके बारा दिन तक लोगों के दिमाग में क्या भावना होती है, क लिटाया का ख्वाव, अठीनू बिमार नेगर का अस्पताल लेजाबा लाईया, और अठीनू अमलदार मरोडा खाबा लाईया, देख देखर केवे डोकरो जाबा में, पर आपने देस बारा दन को इंतजाम होबा में, अब तक जो ओतो आयो, बगवान वही गत करयो, खू रेर दिमाक में आरियो, बार बार आक्याम हो आसू फूटे, और कर्जो माते हो जाई, या सोचर चाती मता कूटे, पुराणों नियम भी इश्यो बनायों, पंचय की बात ने टालनी, दाग ने ओयो जी फेली वता उबलाईगी, शकर कत्री वोरी गालनी, अबे रोबा की प और बादो तंबाको की चलमा, और माजन के अटे मंडगी, मोटी मोटी कलमा, बारवा के धन, नुगती, लाडू, मावा की चक्की, गुलाव जामून, और मखन बड़ा बनाया, और चाती पे हलाडों मेल, आकई गाउ में, और जात में, हगरी नूता लगाया, चिंबा वड़ा, काबाय की इच्चा, ओ, मतो, अधो सामान कयो, और अधो पातल में उट्याडों छोड़ दीदो, सातियों, आज मृत्यू बोज होता है, मृत्यू बोज के उपर जो मिठाई बनाते हैं, मैं सोचता हूँ, जितनी ज़्यादा मिठाई बनाते हैं, उतना ज़्यादा नुक्सान होता है, क्योंकि चक्की बनाएंगे, तो चक्की लड़ू नहीं खाएंगे लोग, और गुला जुब कारी हो यार किसी का बाप मर गिया और हम मिठाई खाने जाते हैं तुमको सोबा देती है चीज नहीं जरा सोचो तो सही उस खर्चे का क्या इसाब होता है अब सुनिया आप आगे आखिर में इस सब काम को खर्चो गनायों जदी एक बात समझ में है कि बाप मरबा के मुह मरे माता का बार नाई का अतों न उत्रे यो तो बारा दन को खर्चवी उता रहे तात्यों बारा दन का खर्चा क्या होता है उस आदमी के परिवार में मौत हो गई उसके कोई मर गया कोई चला गया उसके दूर हो गया और हम फिर भी मिठाई खाते हैं बड़ी स्थान से यह सोचने वाली अब आगे सुनिया इसकी मारमिक चीज जो आपको मैं बताने जा रहा हूं यो बोज कटीनु आन पडियो अन चीतियो दुखड़ो जान पडियो ने आज दनी को मन राजी दीखेवी को ने तन राजी दाताने बीच मनेंग नूत्या यो खाको सोक गणो जीमा यो बिना उचब को जीमन है रूपियां को नाज गणो होए सब इने जल्दी बंद करो जो थामे मनक पणो होए यो दरम प्रष्ट या सास्त्र कियो मूंडाउं करकर हा जीमा यो अनको गणो बगाड़ो है सुन ली जो पाप उगाड़ो है ते दरम करम का रखवाड़ा मानाई की रुपियां वाड़ा हो तो गायाने चारो नकवा दो पाणी की प्यावा बरवा दो वाँ का भनबा को खर्चो दो जो गरीब गरा का बेटा है बीमारा को इलाज करो वे बाट जांकता बेटा है यो हाथ जोड कर केनो है अत्रीसी बात करा जीमो थै अशो जीमनो खा जीमो थै अशो जीमनो खा जीमो साथियों ऐसा जीमन क्यो जीमते हो जिसके घर में कोई रो रहा है ऐसा जीमन क्यो जीमते हो जहां दुखी गड़ी होती है अगर मनुश्य हो माने हो इंसान हो और भगवान को मानते हो तो आज इस कविता सुनने के बाद कम से कम इस मृत्य बोज को त्याग दो इस मृत्य बोज को खाना छोड़ दो ये बिमारी तो बहुत जल्द खतम होगी लेकिन आपके अंदर मानुता है तो मेरा आप सबसे आज जोड़ कर यही कहना है यही अनरोड है कि इस मृत्य बोज को खाना छोड़ दो और साथियों प्लीज आप से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि इस कविता को ज़्यादा से ज़्यादा सेर करो अगर आप मेरे साथ हो तो इसको सेर करो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस बात को पुछाओ और यह मृत्य बोज मरने के बाद किया हुआ बोज बंद कर दो जए हिन जए भारत नसा छोड़े स्वस्त रहे